लुट हेलो दोस्तों स्वागत आपका आज के नए वीडियो में जिसमा हम लेके है राउन टू के बारे में जबकि काफी सारे वीडियो हो चुके राउन टू के उपर बट काफी सारे सब्सक्राइब अन्ये मुझे एक सवाल के थे तो यह होगा लास्ट टे का राउन टू का वीडियो ठीक है अब सबसे पहले तो मैं यहाँ पर आपको एक सजसन देना चाहता हूं कि मुझे पता है कि तीन तारिक तक इसके जो एंट्री से चोईस फिलिंग हो सकती है बट मेरा मनना यह है कि आप आज ही कर दो आज साम तक हो सके उतनी जल्दी कर दो तो अच्छा प्रोब्लेम हो सकती है जल्सकि मैंने पहली आपको बढ़ा दिया है कि मान लिए था कि लास्ट एक हो सर्वर क्रेस हो गया सर्वर टाइम आउट हो रहा है ऐसी सारी टेकनिकल एर्रस हा रहे है तो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते हैं तो हो सके तो आज सम्दक कर देना ठीक ह जितने भी यूसफुल वीडियोस है वो सारे के सारे अप्लोड हो चुगे तो यहां पर मैं आपको फिट से अपना टाइम पास नहीं करना चाता है मेरा और आपका तो आप वो वीडियोस देख सकते हो सारे के सारे वीडियोस की एक प्लेलिज भी बना के रखिए जिसमें आ काफी अच्छे से केर्फूल करना सिर्यसली करना चांस मत लेना यहां पे कुछ भी ठीक है तो यह सारे के सारे इंपोर्टेंट पुईंट्स है सबसे पहली बात की सामतक कर देना दूसरी बात की जितने भी यूसफूल वीडियो है राउन टूक है वो सारे के सारे अबलोड हो चुके है आप वह भी देख सकते हो और अपनी चोईस फिल काफी अच्छे से समझ विज़ार करके फिल करना ठीक है और अगर आपको अभी भी कुछ पी डाउट हो तो आप बेज ज़ग मुझे पूछ सकते अब मेरा सब कुछ नीचे लिंक है मेरा इमेल आईडी इंस्ट्राग्राम आप नीचे कमेंट भी कर सकते हो ठीक है तो इस वरसे आप मेरे से कुछ भी काउंसलिंग लेना आज़ाँ तो आप लेसे लिए और लास्ट थांस में इसलिए बोल रहा हूं कि वी आर नोट शूर क उसके लिए वेट करना पड़ता है अभी से हम कुछ नहीं कह सकते है ठीक है तो इसलिए मैं ऐसा कहता हूं कि आप ऐसे मान के चलिए कि आपके पास यह लास्ट चांस है राउंड टू इस लास्ट किसके पास कुछ भी होने ही वाला नहीं है तो इसी तरह से आप कितनी अच् इसलिए का आप किस तरह से करें किस तरह से ना करें शूब मैं ऐसा ही यह आपको एक सजेशन देने चाहते हूं कि यह आपका लास्ट चांस है इसके बाद कुछ भी नहीं होगा ऐसा मानगे राउंड टू के लिए अपनी चूश्विंग करना है ठीक है और काफिस स्टूड आपको induction का पूरा guidance दे देगी कि आपको क्या करना है ठीक है मान लीजे कि आप है पहली round में L.E. के अंदर और round 2 में आपका हो गया निर्मा university में तो निर्मा university का अपना rule होगा कि वो किस तर से induction करवाता है तो आपको यहाँ पे यह देखने की ज़रूरत नहीं कि L.E. में induction क्या होगा फिर आप दूसरे round के बाद निर्मा में जाओगी तो वहाँ पे induction होगा कि नहीं होगा यह सारी की सारी figure करने की ज़रूरत आपको नहीं है आपको सिर्फ round 2 के बारे में ही सोतना है अभी induction के बारे में कुछ भी नहीं सोच नहीं है ठीक है तो induction का यह होगा आपका answer कि क्या करना है मतलब round 2 में induction के तो वही answer एगा कि उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है ठीक है अगर आपको मेरी like कुछ भी query हो तो मैंने मेरे सारे social media plugin नीचे description में दे दिये है आप मुझे Instagram में भी अपने सवाल पूच सकते हो Instagram में भी DM कर सकते हो and as always like my video if you have any doubt then ask me in the comment section और personally ask me do start this video with your friend and if you new to my channel then subscribe my channel and press the bell icon for the latest notification thank you very much